गंभीर और कोली के जगड़े का हो गया खुलासा कोली की गाली सुनकर गंभीर हुए थे आगबबूला सपोर्ट स्टाफ और साथी खिलाडियों ने खोल दिये राज IPL 2023 में एक मही को RCB बनाम लकणों सुपन जाइंस के बीच रोमांचक मैच खेला गया इस मैच में RCB की टीम ने 18 रणों से जीत दर्च की मगर ये मैच इतिहास में याद रखा जाएगा तो वो विराट कोली और गौतम गंभीर के बीच हुए विवाद के लिए मैच के बाद कोली और गंभीर के बीच तीखी बहांस हुई ये बहस इतनी तीखी हुई कि बाकी खिलाडियों और सप्पेर्ट श्टाप को बीच बचाओ के लिए आना पड़ा इसके वीडियो और फोडेच काफी वाइरल हो रहे हैं वीडियो में साब देख सकते हैं कि लखनव टीम के अमित मिश्रा और बंगलूर के कप्तान फाफ डॉपलेसी बीच बचाओ के लिए आए जो उस पूरे विवाद के चस्मदीत थे उस घटना के दोरान डगाउट में मौदूद थे उन्होंने सुत्रों के हवाले से बताया कि आपने टीवी पे देखा कि मैच के बाद मैदान में ही केकाईले मेर्स और कोली चलते हुए कुछ बाते कर रहे थे मेर्स ने कोली से पूचा कि वो उन्हें लगातार गाली क्यों दे रहे थे इस पर कोली ने उनसे पूझा की वो उन्हें घूर क्यों रहे थे इससे पहले अमित मिस्रा ने भी एमपायर से सिकायत की थी कोली लगातार नवीन को गाली दे रहा है जो दस नंबर पर बैटिंग करने के लिए आया था जब कोली ने कमेंट किया तो गंभीर ने मामला के समझा और बात बढ़ने से पहले उन्होंने मेर्स को खीच कर साइड में ले जाने लगे और बात करने से मना कर दिया इसके बाद जो बहस हुई वो थोड़ी सी बचकानी सी लगे गंभीर ने पूछा क्या बोल रहा है इस पर कोली ने कहा मैंने आपको कुछ नहीं बोला है आप क्यों गुस रहे हो फिर गंभीर ने जवाब दिया तूने अगर मेरे प्लेयर को बोला है मतलब तूने मेरी फैमिली को गाली दी है इस पर कोली ने कहा तो आप अपनी फैमिली को सभाल के रखिये फिर आखिर में गंभीर ने कहा तो तू अब मुझे सिखाएगा इस मामले में IPL की ओर से बड़ा अक्षन हुआ है IPL में एक प्रेस रिडीज जारी की है विराट और गंभीर दोनों को IPL Code of Conduct के तहट दोसी पाए गया है दोनों ही लोगों ने अपने आपरादों को मान लिया है दोनों पर सौ फिसदी मैच फिस काट ली गई है विराट एक करोण साथ लाग मैच फिस कटी है वहीं गंभीर की हाइंडेट फिसदी मैच फिस कटी है कोली और गंभीर के बीच IPL 2013 सीजन में भी बिलन्ट हो चुकी है तब गौतव गंभीर कोलकाता नाइट ट्राइडस की कप्तान थे मगर इस बार वो लखनओ के मेंटार है वहीं इस IPL में गौतव गंभीर और विराट कोली एक दूसरे को गले लगाते हुए भी दिखाई दिये थे तो ये नजारा तब लखनओ ने बैंगलोर को 10 अप्वेल को हराए था अगर आपी वीडियो फेस्बूक पर देख रहे हैं तो फेस्बूक पेज को फॉलो करें वहीं अगर आपी वीडियो यूटूब पर देख रहे हैं तो यूटूब में सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा दन्यवाद